Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारे कुछ लेटेस्ट करंट अफेयर्स को। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा India's first alcohol museum in Goa. Goa में इंडिया का पहला अल्कोहल म्यूजियम जो है वो शुरू हुआ है। गोवा जो है वो एक वैकेशन डेस्टिनेशन, जैसा कि आपको पता होगा। गोवा वहाँ का एक लोकली ब्रूड ड्रिंक है जिसको फैनी बोलते हैं वो लोग। इसका पूरा म्यूजियम जो है वो गोवा में बनाया गया है। ये किसने शुरू किया है और एक लोकल बिजनेसमैन है Nandan Kudkar, who is collector of antiques. Antiques का मतलब होता है यानी वो पर्सन जिसको पुरानी पुरानी चीज़ें कलेक्ट करने का शौक होता है, तो उन्होंने ही ये म्यूजियम ओपन किया है टीने बीच विलेज में, कैंडुलम में। ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है कि India's first alcohol museum in Goa. अब हम नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं वो क्या बात करता है। तो आइए, ISI chief meets intelligence heads of China, others amid heat over proxy war in Afghanistan. देखिए, पाकिस्तान के ISI chief Faiz Ahmad China के इंटेलिजेंस चीफ से मिले हैं। साथ ही साथ रशिया, चाइना, उज्बेकिस्तान, इन सब के चीफ इंटेलिजेंस जो है वो इनसे मिले हैं। इन सब की मीटिंग हुई है। मीटिंग क्यों हुई है? क्योंकि इनका कहना है अफगानिस्तान में पीस एंड स्टेबिलिटी रहे। पाक आपको पता होगा कि ये सब तो पाकिस्तान ने ही किया है। बमबारी जो है पंजशीर में, आतंकवादी वाद को भी उन्होंने ही सपोर्ट किया है और उन्होंने ही फैलाया है ये सब। और वो बोल रहे हैं कि पीस एंड स्टेबिलिटी रहे, जबकि सब कुछ उन्होंने ही किया है। ये सारी चीज़ें जो है उस मीटिंग में डिस्कस की गई थी। तो नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं अब हम, वेस्ट नाइल वायरस। तो देखिए क्या है ये वायरस, इसको हम डिस्कस करेंगे वेस्ट नाइल वायरस के बारे में, क्योंकि रशिया में एक वार्न किया गया है कि इंक्रीज ये, ये जो वेस्ट नाइल वायरस है ये इंक्रीज बढ़ सकता है, इंक्रीज हो सकता है। डब्ल्यू एन वी जिसका मतलब है वेस्ट नाइल वायरस। इसके केसेस रशिया ने कहा है कि पॉसिबिलिटी है वेस्ट नाइल वायरस के इन्फेक्शंस जो ये ऑटम सीजन आने वाला है, क्योंकि टेम्परेचर बहुत ही माइल्ड है और हैवी प्रेसिपिटेशन है, बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है आजकल, इस वजह से जो कंडीशन है, जो मॉस्किटोज़ हैं, मॉस्किटोज़ की ब्रीडिंग ज़्यादा हो सकती है इस मौसम में। तो जो मच्छर हैं, मॉस्किटोज़ हैं, वो इस वायरस को एक जगह से दूसरी जगह स्प्रेड कर सकते हैं। तो इसी चीज़ को देखते हुए रशिया ने क्या है, वार्निंग दे दी है और साइंटिस्ट ने भी इस चीज़ के लिए वार्निंग दी है, कहा है कि आपको थोड़ा सा सतर्क रहना पड़ेगा इस चीज़ के लिए, और वार्न किया है पॉसिबिलिटी ज़्यादा ही है कि मॉस्किटोज़ जो मच्छर हैं वो पानी की वजह से ही होते हैं, तो ये वायरस फैलने की ज़्यादा आशा लगाई जा रही है।
अब ये जानेंगे कि ये वेस्ट नाइल वायरस है क्या। ये बहुत ही डेंजरस डिजीज है जो कि मॉस्किटोज के थ्रू जो है फैलती है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। जो ये वेस्ट नाइल वायरस है ये किस चीज़ से फैलती है? मॉस्किटोज के थ्रू ये फैलती है। अब हम नेक्स्ट आर्टिकल देखेंगे, Nasser Hussain after Manchester test cancellation. देखिए क्या है, नासिर हुसैन बोले मैनचेस्टर टेस्ट के मैच रद्द होने के लिए आईपीएल इंडिया जिम्मेदार नहीं। तो देखिए, भारत और इंग्लैंड के बीच मैनचेस्टर्स में होने वाला टेस्ट मैच कोरोना के डर के कारण रद्द कर दिया गया है। टेस्ट मैच के रद्द होने के लिए टीम इंडिया, बीसीसीआई और आईपीएल को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है, ये बताया जा रहा है उनके द्वारा। बट उनके जो व्यूज़ हैं नासिर हुसैन के वो अलग हैं। नासिर हुसैन का कहना है कि टेस्ट मैच के रद्द होने की असली वजह जो है वो क्रिकेट का चल रहा है बिजी शेड्यूल है, ना कि भारतीय टीम। उन्होंने कहा है कि जो बिजी शेड्यूल के चलते सब ये बखेड़ा खड़ा हुआ है। उनका ये भी मानना है कि इन सब मामलों में सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो हमारे हमेशा दर्शकों का होता है, जिसके बारे में कोई कभी नहीं सोचता। ये उनका कहना है, ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू है। तो गाइस, ये थी हमारी आज की कुछ करंट अफेयर्स। होप सो आपको समझ आए होंगे। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी then do like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you for watching this video.